और एक बड़ी खबर आपको बता दें, आगरा में नकली इलेक्ट्रिक्स स्कूटी मिली है जी हाँ शहर में नकली स्कूटी के शोरूम का भंडा फोड हुआ शोरूम में पुलिस ने छापामार कारवाई की है और इस दोरान मैनेजर को गिरफकार भी कर लिया गया है पुलिस ने साथ नकली स्कूटी भी जब्त कर लिया है ये वो नकली स्कूटी है जो शोरूम में रखी हुई थी पुलिस ने इने जब्त कर लिया है और ठाने इनको लेकर पुलिस पहुच चुकी है अगर आप स्कूटी चलाते हैं और आपने हाल में कोई इलेक्ट्रिक स्कूटी खरीदी है तो ये आपके लिए जरूरी खबर है ये आगरा का बालू गंजिला का है लेकिन यहाँ नकली के नाम पर जो गोरक धंदा हो रहा है वो बेहच चौकाने वाला है क्योंकि यहाँ तो स्कूटी ही नकली बनाई जा रही है मतलब फरजी वाड़ा इस हद तक हो गया है कि लोग नामी कमपनियों का स्टीकर लगा कर बाजार में ये इलेक्ट्रिक स्कूटी बेच रहे है आगरा में जब पुलिस ने एक शोरूम में छापा मारा तो वहाँ ऐसी क ही नकली इलेक्ट्रिक स्कूटी रखी हुई थी फरजी वाड़ा करने वालों ने इसकी कीमत भी हाई फाई रखी थी इसमें नामी कमपनी का स्टीकर भी लगा था और इसी पैकेजिंग की वज़ा से लोग धोका खा रहे थे हलंकि ये कारोबार जादा दिन तक नहीं चल प अब जिस एक व्यक्ति को हिरासत में लिया गया है उससे पूष्टाज के बाद नकली स्कूटी से जुड़े और भी बड़े खुलासे हो सकते हैं तो वही देखिए इस फरजी कंपनी के CEO ने बताया है कि जब वो पुलिस के साथ चापामार कारवाई में पहुंचो इस वक्त भी शोरूम वाले किसी कस्टमर को नकली स्कूटी बेच रहे थे ZNews